इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्वपती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमे बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो आक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेश्पंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सबी पाउरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश्मंत्री अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है सौधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बच्चना मुश्किल होगा वजह ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूट डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इसराइल मेजालि मेजालिमी जए उन्चलिक्ति गुंद मदेशिती अरासंदे। इसराइल में जाता है उतना ही वर्जों मे उसे जहते हैं मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे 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 छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई हैं हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले है जिसमें एक एहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया यहां की धार्मिक मानिता के मुताबिक उनको भी शानती नहीं और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान टूटा फूटा है यहां पर देखिए यह गवाही दे रही हैं तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्रियजनों को देखने आ रहे हैं देख को देखने आ रहे हैं के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने आपरेशन का जिम्मा सौपा गया है वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत की बाद हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम पासिम को बनाया गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते यह मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वर प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये है अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले तोपो के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफल है, 14,000 अंटी टैंक मिसाइल है और 8,700 MK 82 500 पाउंड बं शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आइरन डोम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर, आइरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए 1.2 बिलियन डॉलर की मदद दी है अमेरिकन इसराइल को 14,100 MK-84 अंगाइडिट 2,000 बम, 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटाक मुनीशन, डम टु स्मार्ट बम ट्रांसफॉर्मर किट, 3,000 हेलफायर मिसाइल, 2,600 धाइसो पाउंड जी बियू 39 छोटे बम, 1,800 M141 बंकर बस्टर बम, 3,000 नाइट विजन डिवाइ है, इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है, यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ, अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है, हर तरफ से है, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम ब सूपर्पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना, उसकी जीत और वजूद दोनों के लिए जरूरी भी है, वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसाइलों से हमले करके सभी को चौका दिया था, तबसे दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन हैं कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है, अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है, ज और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिस्बुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भ्यानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है। जड़ा देखे इसराइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलंट ने क्या कहा है। इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ। यॉफ गैलन्ट ने कहा कि इरान पर इसराइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले कि इरान को भनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन्ट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूतरों की माने तो इस्राइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुचाने के लिए होंगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा भले ये क्यास लगाय जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबा नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियार में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके अटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे है अब ये भी जान लीजे कि इरान ने पाच अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच पाच अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कथित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के गरीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे है भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि इरान ने परमानू बम का प्रिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंद्र सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी निउकलियर एनरजी प्लांट के करीब था भुकम के दोरान जिस तरहा की लहरे जमीन में उठती है ये लहरे वैसी नहीं थी जैसी निउकलियर विसपोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा competets और वेज्यानिक ये दावा कर रहे है कि इरान ने पर्मानू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुन्दर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सॉनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सेहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट स्लिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकर इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि एरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जर्द देखे इसराइल डिफेंस पोस्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मुदाबक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडिफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बाच्चीत किये दावा किया गया है कि एरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडिफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके अलावा आईडिफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉप कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का निद्रित किया था खबरे ये भी है कि आईडिफ की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लैन इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उटता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मुटाबक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सूपर पावर बन जाएगा